अच्छा, मैं बस ये कहूँगा कि किसी को ऐसा लालच देके अगर कोई टेररिस्ट वगैरह भेजता है या फिर किसी को जन्नत का ख्वाब दिखाते हैं, तो वो सही है आपकी नज़र में? सिर्फ़ इस इस बुनियाद पे कि उसको जन्नतुल फ़िरदौस मिलेगा, उसको सिर्फ़ यही दिखाया जाता है जन्नतुल फ़िरदौस। एक बार आप पहुँच गए आप जन्नतुल फ़िरदौस में तो आपको हूर या फिर कुछ जो भी मिलेगा वो वहाँ मिलेगा, चाहे हूर चाहे कुछ, वो तो सेकेंडरी चीज़ है। आपको पहले उसको वहाँ जाने के लिए वो उकसाया जाता है कि देखिए आपको जन्नत मिलना है तो काफ़िरों को मारिए, चाहे वो टेररिस्ट है, चाहे कोई भी उग्रवादी कुछ भी हो, उसको पहले जन्नत का ख्वाब दिखाया जाता है।
बिल्कुल रॉन्ग।
मौर्य साहब, मैं आपसे एक बात पूछता हूँ कि हमारे मुल्क में कुछ लोग देशभक्ति का नाम लेकर के मॉब लिंचिंग करते हैं। तो मॉब लिंचिंग करना गलत करते हैं, पर नाम तो देशभक्ति का लेते हैं, तो क्या देशभक्ति गलत है या मॉब लिंचिंग गलत है?
गलत करते हैं। हुँ, हुँ। नहीं, द- कौन ऐसा है जो देशभक्त देशभक्ति के नाम पे कौन मारता है, ये बताइए मुझे?
भाई जो मारने वाले हैं सब अपने आप को देशभक्त समझते हैं। जय श्री राम का नारा लगा करके मॉब लिंचिंग करते हैं, तो जय श्री राम बोलना गलत है, देशभक्ति गलत है कि मॉब लिंचिंग गलत है?
देखिए अ, अगर आप उस पे बात करते हैं देखिए अगर उसका कोई रत्ती भर भी दोष ना हो ना तो फिर कोई बात है। मारना गलत है, पर देखिए जब आग वहीं उठती है जहाँ को धुआँ वहीं उठता है जहाँ पे कुछ आग टाइप का हो।
मैं आपने मेरा सवाल का जवाब नहीं दिया। मैंने सवाल ये किया, मारना मॉब लिंचिंग गलत है या देशभक्ति और जय श्री राम का नारा लगाना गलत है?
देखिए, अब मैं बता रहा हूँ कहाँ मारना जायज़ है। अगर वो गद्दार है, उसने कई लोगों को खून किया है, उसने
अरे नहीं, अब मैं गद्दार की बात ही नहीं कर रहा मैं मैं आम लोगों की बात कर रहा हूँ, आम लोगों की बात कर रहा हूँ। आम लोगों की जो मॉब लिंचिंग होती है, सीधा साधा शरीफ आदमी, उसकी मॉब लिंचिंग होती है।
नहीं, अगर सिर्फ़ आम लोग हैं, उसपे कोई उस पे कोई दोष नहीं है, आम नागरिक है, उस पे कोई भी उसका इल्ज़ाम नहीं है, कुछ भी वो तो पाक-साफ़ है, उसको मारना निहायत ही गलत है।
हाँ।
मारने वाले सारे जो मॉब लिंचर लिंचर्स हैं उनको फांसी होनी चाहिए चबूतरे पे।
लोग लेकिन वो देशभक्ति समझ के कर रहे हैं, जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं, तो देशभक्ति और जय श्री राम का नारा गलत नहीं है ना?
जय श्री राम जय श्री राम देशभक्ति का नारा है, मुझे आप ये बताएँ?
मैं इन दोनों को बता रहा हूँ कि जो लोग अपने आप को देशभक्त समझते हैं और जय श्री राम का नारा लगाते हैं जय श्री राम का, तो वो नारा लगाना और आपके हिसाब से और वो देशभक्ति तो गलत नहीं है ना?
देखिए देखिए, मेरे लिए
अरे मैं कितनी छोटी सी
सनातनी
देशभक्ति का नारा एक मिनट एक
बात पूछ रहा हूँ, मैं जो छोटी सी बात पूछ रहा हूँ उसका जवाब दीजिए ना। आपके हिसाब से जय श्री राम का नारा लगाना ये देशभक्ति गलत नहीं है ना, मॉब लिंचिंग गलत है ना?
बोलिए, बोलिए। नहीं, देशभक्ति कैसे है? आप कैसे उसको देशभक्ति से जोड़ रहे हैं?
मैं तो नहीं बोल रहा देशभक्ति है, मैं ये नहीं बोल रहा देशभक्ति है।
जय श्री राम हुँ।
कोई अगर देशभक्ति समझ के कर रहा है तो आपके हिसाब से देशभक्ति गलत नहीं है ना, पर देशभक्ति का नारा लगा के मारना गलत है।
नहीं, अगर मासूम को मारा जा रहा है देशभक्ति का नारा वो भी गलत है।
यार Sanatani भाई आप उनका सवाल तो सुनो ना।
मैं क्या सवाल कर रहा हूँ, देशभक्ति गलत नहीं है ना, मारना गलत है ना?
हाँ, बिल्कुल मारना गलत है।
तो मारना गलत है, अगर मारने के लिए एक सही चीज का भी सहारा लिया जा रहा है तो सही चीज को तो गलत नहीं बोलेंगे आप ना?
नहीं बोलेंगे लेकिन वो वो जो मारा जा रहा है इसको उस पे डिपेंड करता है ना।
जो सही चीज़ है उसको गलत, आप आप खुद तस्लीम कर रहे हैं कि बाज मर्तबा एक सही चीज़ का सहारा लेकर के गलत करने वाले गलत कर रहे होते हैं। तो जो गलत कर रहे हैं उसको गलत बोलो, जिस सही चीज़ का वो सहारा ले रहे हैं उसको गलत मत बोलो। हम भी वही बोल रहे हैं, जन्नत सही है, बहत्तर हूरों का अकीदा सही है, अगर इसका सहारा लेकर के कोई इंसानों को कत्ल कर रहा है तो कत्ल करना गलत है, कोई दहशतगर्दी कर रहा है, टेररिज्म है, उसका टेररिज्म गलत है, लेकिन अगर वो किसी सही सही चीज़ का सहारा ले रहा है तो वो सही चीज़ गलत नहीं है। वो जो आप बोल रहे हैं ना वही हम भी बोल रहे हैं, देशभक्ति गलत नहीं है, आपके हिसाब से जय श्री राम का नारा लगाना गलत नहीं है, पर उसका सहारा लेके अगर कुछ गलत किया जाए तो वो गलत है।
अच्छा सरफराज भाई।
तो वो तो आप खुद ही मान ले रहे हैं। बस मैं यही समझाना चाह रहा था आपको, शुक्रिया।
यहाँ पे देखिए 1-2 केस हाँ, एक एक 1-2 केस हो सकता है जहाँ पे
देखिए आप अभी मैं इस पर भी आऊँ, आप जो बोल रहे हैं ना मासूम है कि मासूम नहीं है, आप गलत बोल रहे हैं। वो मासूम है या मासूम नहीं है ये अदालत फैसला करेगी, ये मॉब फैसला नहीं करेगी वो मासूम है कि मासूम नहीं है। वो आप गलत बोल रहे हैं, पर मैं वो मेरा पॉइंट नहीं है, वो हमारे बहस का मौजू नहीं है। वरना आप जो ये बोल रहे हैं ना कि वो मासूम होगा या नहीं मासूम होगा, ये तो अदालत फैसला करेगी ना, मॉब फैसला करेगी वो मासूम है कि नहीं मासूम है।
देखिए जो सामने कत्ल देखिए सज़ा का हक तो गवर्नमेंट का है, लेकिन अगर वो उतारू और
बस ना, इसका मतलब मॉब लिंचिंग हर हाल में गलत है ना।
देखिए, अगर वो उतारू और लोग को मारने मान लीजिए वो मारने के लिए निकला है, वो एक लोग को मार दिया और लोग को मारा वहाँ के लोग जो उनको मार दे उसको, सिंपल सी बात अगर कोई पागल कुत्ता है, एक लोग को काट लिया है, एक को क
अरे भाई थोड़ा सा ह्यूमैनिटी है ना तो बोल दीजिए कि मॉब लिंचिंग गलत है, इतना जस्टिफाई मत करिए, इतना जस्टिफाई मत करिए।
मैं उ मैं ये
आपको पता है कि जो मॉब लिंचिंग होती है, पचास पचास दस लोग बीस लोग मिलकर के एक आदमी को मार देते हैं, वो किसी को मारने के लिए नहीं निकला होता है, निहत्थे लोगों को मारा जाता है, वो निहत्थे लोगों को मारा जाता है। मुझको भी पता है, आपको भी पता है। आप लोग इतनी इंसानियत की बात करते हैं, एक मर्तबा आप बोल दीजिए कि मॉब लिंचिंग गलत है, इसका इससे आपका धर्म भ्रष्ट नहीं हो जाएगा।
देखिए देखिए, मैं आपको क्लियर कर दूँ मैं आपको क्लियर कर दूँ मैं आपको क्लियर कर दूँ अ अ, फैज़ी साहब, अगर अगरचे वो सिर्फ़ गौ तस्करी किया है, वो लेके जा रहा है तो उसको मारना बिल्कुल गलत है, चाहे मॉब लिंचिंग चाहे कोई अकेला मारे, बिल्कुल गलत, निहायत ही गलत है, उसको सज़ा होना चाहिए, ठीक है?
गलत नहीं, आप बोलिए कि ये टेररिज्म है ये।
नहीं, टेररिज़्म नहीं कर सकते इसको देखिए टेररिज़्म का अलग कॉन्सेप्ट है।
क्यों? एक मासूम, एक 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 भोले आदमी को मार दे तो टेररिज्म नहीं है वो। टेररिज्म किसका, ये आपकी परिभाषा क्या टेररिज्म की?
नहीं, वो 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 रिएक्शन देखिए, वो रिएक्शन
मतलब टेररिस्ट के लिए जरूरी कि उसका मुसलमान हो?
टेररिस्ट का ये होना ज़रूरी है कि मासूम लोग को मारना, जिसको कोई आरोप नहीं है वो जगह उसको अ, वो टेररिस्ट वो करते हैं, जो मासूम लोग हैं, जिससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे गौ तस्करी कर रहा है तो उसके ऊपर एक एक इल्ज़ाम है।
भाई कोई मासूम है नहीं मासूम है, हम तो हम हर उस आदमी को जो कानून अपने हाथ में लेता है उसको टेररिस्ट बोलते हैं। कौन मासूम है कौन नहीं मासूम है ये फैसला अदालतें करेंगी।
नहीं, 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 नहीं अ, फैज़ी साहब फैज़ी साहब, ये ये कॉन्सेप्ट गलत है आपका।
कोई भी कोई भी अवाम, कोई भी मॉब अगर किसी इंसान को पकड़ के मार दे रही है वो टेररिस्ट है। मैं ये समझता हूँ आप लोगों ने टेररिज्म की परिभाषा ये बनाई हुई कि आप कलर देख करके कपड़ों का टेररिज्म तय करते हैं।
नहीं, नहीं, ये नहीं, नहीं, गलत नहीं, नहीं, फैज़ी साहब नहीं।
हाँ, अगर उसने भगवा पहना हुआ है और वो देशभक्ति का नारा लगा रहा है तो आपके हिसाब से वो पकड़ के किसी को मार डाले तो वो टेररिस्ट नहीं है। तो हम ये कौन सी टेररिज्म की परिभाषा है जिसमें मॉब लिंचिंग में मारने वाला तो टेररिस्ट नहीं है और जो जो है वो बमों को से उड़ा देने वाला वो टेररिस्ट है। आप सोचिए कि आप किस किस जो है ना वो आ, सोच की बात कर रहे हैं।
फैज़ी साहब, टेररिज़्म की आप एक डेफिनिशन चेक कर लीजिए उसमें। उसमें ख़ास लिखा हुआ है जो कि जिसका जिसका कोई मतलब नहीं, मासूम लोग जिनका कोई वो नहीं है, धर्म के नाम पे चाहे कोई भी करे, वो होता है टेररिस्ट वो होता है टेररिस्ट।
चलिए ठीक है, बहरहाल आप वो नहीं माने या ना आप माने या ना माने, मुझे मतलब मुझे आप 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 बराबर स्ट्रीम में आते रहते ना, तो मुझे बिल्कुल आपसे ये उम्मीद नहीं थी कि आप मॉब लिंचिंग जैसे घटिया अमल की वो कभी जस्टिफाई करेंगे।
नहीं, नहीं, वो मैं मॉब लिंचिंग को मैं उसको सुनिए सुनिए स फैज़ी साहब, मैं एक बार ही मैंने जस्टिफाई किया, मैंने एक बार भी मना मैंने एक बार भी कहा गलत
अगर उसको भी आप जस्टिफाई कर रहे हैं आपके हिसाब से मॉब, अच्छा ठीक है, मासूम ठीक है भाई, ठीक है, निहत्थे आदमी को, एक मासूम निहत्थे आदमी को मॉब लिंचिंग से मार देना टेररिज्म है कि नहीं टेररिज्म है?
अ, बिल्कुल, अगर वो निहत वो निहत्था है, मासूम है, वैसे अ, एक उनका कांसेप्ट होता है जैसे मारने वालों का कि इनको मारने से टेररिज़्म का एक कांसेप्ट है।
आप आप ये हमेशा वैसे ऐसे क्यों लगा रहे हैं? साफ साफ बोलिए ना, निहत्थे आदमी को जिसकी कोई गलती नहीं थी उसको मार देना टेररिज्म है, बोल दीजिए ना साफ एक बार।
अ, कंप्लीट टेररिज़्म नहीं पर टेररिज़्म का पार्ट कह सकता हूँ। अ, इसके डेफिनिशन नहीं आता ना, उसके डेफिनिशन टेररिज़्म का डेफिनिशन क्या है? आप पहले उसको चेक कीजिए गूगल पे।
नहीं कॉन्सेप्ट क्या है कॉन्सेप्ट क्या है? आप बता रहे हैं कौन से कॉन्सेप्ट पे मारे जाते हैं उसको?
ठीक है भाई, भाई ठीक है, आप अपने टेररिज्म के साथ खुश रहिए। देखिए, इसलिए मैं कहता हूं हिंदुस्तान का मुसलमान टेररिज्म का ज्यादा मुखालिफ है। आप देखिए सामने लाइव चैनल पर आप खुल करके टेररिज्म को टेररिज्म नहीं बोल पा रहे हैं। हम तो खुल करके बोल रहे हैं कि हर वो मुसलमान जो बेगुनाह लोगों को मार रहा है, चाहे वो गुनहगार ही क्यों ना हो, अगर एक मुसलमान कानून अपने हाथ में लेकर के गुनहगार को भी मार रहा है तो भी वो टेररिस्ट है।
आप मैं बता रहा हूँ ना, आप मुझे 1 मिनट दीजिए। फैज़ी साहब।
देखिए आप देखिए, मैं हूं और आप हैं, हम दो लोग सामने, और अब देखिए कि टेररिज्म का मुखालिफ मुसलमान कौन है।
अ, फैज़ी साहब।
हम तो कह रहे हैं कि अगर वो मासूम नहीं है, गुनहगार भी है, तो भी गुनहगार को सजा देना ये अदालत का काम है। कोई अगर किसी गुनहगार को भी मार रहा है तो भी वो टेररिस्ट है, हम बोल रहे हैं।
अ, फैज़ी साहब, मुझे 1 मिनट दीजिए।
आप देखिए, आप टेररिज्म को जस्टिफाई कर रहे हैं, हम टेररिज्म को जस्टिफाई नहीं करते अल्हम्दुलिल्लाह।
कोई जस्टिफाई नहीं कर रहा है। मुझसे 1 मिनट दीजिएगा फैज़ी फैज़ी साहब
आप जस्टिफाई कर रहे हैं। आप जब भी टेररिज्म की बात हो रही है, आप ऐसे वैसे कंप्लीट ताकि ये सब शर्तें आप लगा रहे हैं, हम तो कोई शर्त नहीं लगा रहे ना, हम साफ साफ बोल रहे हैं मासूम हो या गुनहगार हो, अदालतें फैसला करेंगी कौन मासूम है कौन गुनहगार है, अदालत सजा देगी। अगर कोई भी इंसान, वो हिंदू हो या मुसलमान हो, अपने तौर पे फैसला करके किसी पर कार्रवाई कर रहा है, चाहे वो जिस पर कार्रवाई कर रहा है, जिसको मार रहा है, चाहे वो मासूम हो चाहे गुनहगार हो, उसको मारने वाला टेररिस्ट है।
अ, 1 मिनट देंगे मुझे फैज़ी साहब?
हम जस्टिफाई नहीं कर रहे। आप सोचिए फिर टेररिज्म को सपोर्ट कौन कर रहा है?
फैज़ी साहब।
आप सपोर्ट कर रहे हैं टेररिज्म को।
<chuckles> ख़ैर आप सोच सकते हैं, मैं कह एक एक मुझे 1 मिनट दीजिएगा, आप लोग से रिक्वेस्ट है।
शुक्रिया। नहीं, मुझे आपसे उम्मीद ही नहीं थी ऐसी।
एक
आप हमारे, हाँ, आप हमारे बराबर की व्यूअर हैं, आपसे इतनी इलॉजिकल बात करने की और इतना ह्यूमैनिटी के खिलाफ बात करने की उम्मीद नहीं थी कि आप लाइव एक वीडियो चलते हुए आप इस तरह के टेररिज्म को जस्टिफाई करेंगे, इसकी उम्मीद नहीं थी आपसे।
चलिए आप बोल लीजिए आप बोल लीजिए।
मैं तो आपसे बात नहीं करूंगा अब आगे।